मेरट में बारवी के छात्र की घर से बुला कर हत्या कर दी गई रविवान देर राथ उसका घर से कुछ दूर जंगल में शब मिला है छात्र के सरीर पर धारदार हत्यार के जख में भी मिले है हत्यारा कौन है? हत्या का कारण क्या है? पुलिस परिजनों से इस बारे में पूश्टाच कर रही है मामला फलावदा थाना छेतर के गाउन नंगला हरेरू का है हत्यारे जंगल में लड़के का सब फेक गये थे वहां से गुजर रहे दो रागीरों की नजर उस पर पड़ी वह उसे जिंदा समझ जंगल से उठा कर अस्पताल ले गये इसके बाद हत्या की जानकारी पुलिस को मिल दी पुलिस ने परिजनों को दे दी है परिजन रोती बिलगते अस्पताल पहुँचे पुलिस जंगल से अस्पताल लाने वाले दोनों युवकों से जानकारी जुटा रही है मृतक छात्र का नाम राजदीप उम्र 17 वर्स है वह गाओं के किसान इंटर कॉलेज में वार्मी में पड़ता था परिवार में दूद का काम है रोजाना की तरह राजदीप रविवार साम के वक्त घर से डेरी पर दूद देने गया था डेरी पर दूद देने के बाद राजदीप घर लोटा इसके बाद दो युवक घर आकर उसे बुला कर ले गया काफी देर बाद वो घर नहीं लोटा देर रात होने के बाद परजनों को चिंता हुई कुछ समय बाद किसी ने सूचना दी कि उसका सव सरकारी अस्पताल आया है अस्पताल पहुँचे परजनों की सूचना पर पहुँची थाना पुलिस परजनों से पूछ नाच कर रही है बताया जा रहा है कि रात को राजदीब का सब जंगल में सड़क किनारे पड़ा था उधर पर जन बेटी की खोज कर रहे थे रास्ती से बाइक से गुजर रहे कुंडा निवासी दो लड़कों ने सब को देखा लड़कों को पहले लगा कोई जिन्दा आदमी गिर पड़ा है दोनों युवक राजदीब को उठा कर नजदी की सरकारी अस्पताल ले गए वहाँ डॉक्टरों ने उसे मृत खोंसित कर दिया राजदीब के पास से मिले आइकार्ट से अस्पताल में उसकी पहचान हूई और पजनों को बुलाया गया साथी पुलिस को भी सुचित किया गया पुलिस पुशताच में राजदीब के पजनों ने बताया कि राजदीब दोदे कर घर लोट रहा था इसके बाद दो लड़के उसे बुला कर ले गएं, वो लड़के उसे कहा ले गएं उन्हें नहीं पता था लेकिन उसके बाद बेटा घड नहीं लोटा, बलकि उसका शव मिला, रासदीप चार भाई बहनों में से सबसे छोटा भाई था परिवार उन लड़कों को भी नहीं जानता है जो उसे बुला कर ले गये थे बार्विकी छात्र की हत्या की वजए पुलिस तलास रही है अभी तक कोई खास क्लू नहीं मिला है हाला कि पुलिस को लव अफेर के एंगल से मामले की जाच कर रही है पुलिस अधिकारी ने बताया कि छात्र की कोई रंजिस की बात सामने नहीं आई ऐसी मिसंका है कि अफेर की विवाद में उसकी हत्या की गई है फिलहाल जाच कर रही है पुलिस मोबाईल कॉल डिटेल्स का भी पता लगाया जा रहा है